हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे डिज़ाइन ऑफ स्टील स्ट्रक्चर्स का एक और टॉपिक वेल्डेड कनेक्शंस। तो वेल्डेड कनेक्शन बहुत ही सिंपल चैप्टर है। इसके अंदर दो तरह के वेल्ड है हमारे पास, numerical दो तरह के वेल्ड्स भी आते हैं, बट वेल्ड और होता है फिलेट वेल्ड। तो हम देख लेते हैं types of butt weld, देख लेते हैं क्या होते हैं वो बट वेल्ड के टाइप्स क्या होते हैं। तो types of butt weld हमारे पास होता है, बट वेल्ड मतलब जब दो प्लेट्स हम फेस टू फेस कनेक्ट करें, मतलब ऐसे सामने से सामने लाए ना, तो जैसे ये प्लेट हो गई, ये प्लेट हो गई, ऐसे कनेक्ट करें ना बीच में से, तो वो हो गया हमारा बट वेल्ड। तो एक होता है हमारा square butt weld on one side, मतलब प्लेट का सेक्शनल ये ऐसा स्क्वायर है और फिर हम वेल्डिंग करें तो ये butt weld square butt weld हो गया। और square butt weld on both sides, तो वही स्क्वायर प्लेट्स हैं और एक ऊपर बोल्ट, एक ऊपर तरफ वेल्डिंग की और नीचे तरफ कर दी, मतलब पूरी लेंथ में करेंगे तो सेक्शनल व्यू अगर इसका टॉप व्यू देखेंगे तो पूरी लेंथ में वेल्डिंग हो रही होगी ना। और सिंगल वी बट जॉइंट कब होगा, जब प्लेट्स का शेप वी टाइप का हो, जैसे ये जो जो जॉइंट होने वाली शेप्स है ना वो वी टाइप की हो, मतलब इस तरह से इंक्लाइंड हो, मतलब वी बन रहा हो, तो वो उस तरह का वेल्ड हो गया सिंगल वी बट जॉइंट। अब वैसे ही डबल वी बट जॉइंट क्या हुआ, जैसे उसमें था तो वैसे क्या डबल वी में क्या होगा कि एक ऊपर वेल्ड हो गया और एक नीचे वेल्ड हो गया, वही वी वी शेप की प्लेट है। और सिंगल यू बट जॉइंट, नाम से ही मालूम पड़ रहा है कि प्लेट्स का शेप जो मिल के बनेंगे वो यू टाइप का बनेगा, मतलब ये शेप ऐसा half semi circle, sorry half semi circle भी आधा और ये भी आधा, तो ये हाफ सेमी सर्कल बन जाएगा ना, तो ये हो जाएगा यू बट जॉइंट, है ना, इसमें वेल्डिंग करें। और सिंगल जे बट जॉइंट में भी ऐसा कुछ शेप बनेगा जिस तरह से इसको जे बट जॉइंट नाम दिया गया। और सिंगल बेवल जॉइंट तो सिंगली सिंगली एक, एक ऐसी अपनी स्क्वायर है और एक थोड़ी इंक्लाइन या कटी हुई है इस तरह से, तो वो वेल्ड हमारा ये हो गया। और फिलेट वेल्ड हमारे पास क्या होता है, फिलेट वेल्ड मतलब कि जब वेल्डिंग हम 90 डिग्री एंगल पे करें, मान लो दो प्लेट्स हैं, एक प्लेट ऐसा रखी हुई है, एक प्लेट इंक्लाइंड है, तो जो बीच में वेल्डिंग होगी वो हमारी कहलाएगी फिलेट वेल्डिंग, मतलब 90 डिग्री प्लेट्स का एंगल 90 डिग्री, या फिर प्लेट्स अगर ओवरलैप हैं तो अगर प्लेट्स ओवरलैप है तो ये भी 90 डिग्री एंगल बना, अगर यहाँ वेल्डिंग करूँ मैं और यहाँ वेल्डिंग करूँ तो ये हमारी बल्ट वेल्ड फिलेट वेल्ड हो गया। तो फिलेट वेल्ड में देखो ये जो होती है ये साइज़ प्लेट के अलोंग जो साइज़ होती है वो हमारी होती है साइज़ ऑफ वेल्ड कहलाती है, मतलब ये साइज़ ऑफ वेल्ड हो गई और ये भी साइज़ ऑफ वेल्ड हो गई, है ना, जो ये वाली होती है हमारी प्लेट के ऊपर जो साइज़ है। और जो इसकी थिकनेस है, जो वेल्ड की हमारी थिकनेस है वो कहलाती है हमारी थ्रोट थिकनेस, मतलब यहाँ से लेके ये वेल्डिंग के यहाँ एंड तक, तो वो कहलाती है हमारी थ्रोट थिकनेस टी, ठीक है। तो हम numerical करेंगे वैसे ही हमको मालूम पड़ जाएगा क्या है। तो हम देख लेते हैं ये वही square butt weld on both sides, दोनों तरफ बट वेल्ड्स किए हुए हैं ना। सिंगल वी बट जॉइंट मैंने बताया आपको, प्लेट्स वी शेप के हुए, दोनों एक तरफ वेल्ड किया और डबल वी बट जॉइंट मतलब दोनों तरफ है ना किया हो। तो अब हम देख लेते हैं ये कुछ क्राइटेरिया है इसके अंदर। सिंगल वी बट जॉइंट में जो थ्रोट थिकनेस हम लेते हैं वो फिक्स होती है, क्या होती है, five by eight times of thickness of thinner plate, मतलब ये दो प्लेट्स हमको कनेक्ट करनी है, इसकी थिकनेस यहाँ यहाँ तो ज़्यादा होगी, इसकी कम होगी, किसी एक की कम ज़्यादा होगी, तो हमको थ्रोट थिकनेस क्या लेनी है, five by eight times thickness of thinner plate, ये क्राइटेरिया। और डबल वी अगर हो तो उसमें थ्रोट थिकनेस क्या लेनी है हमको, थिकनेस ऑफ थिनर प्लेट। ये हम क्वेश्चन करेंगे वैसे ही मालूम पड़ जाएगा। और हमारे पास स्ट्रेंथ ऑफ वेल्ड का एक फार्मूला होता है A F A F U upon root three गामा एम डब्ल्यू। ये आपको पेज नंबर मिल जाएगा पेज नंबर सेवेंटी नाइन पे। बताता हूँ कोड बुक के अंदर आपके पेज नंबर सेवेंटी नाइन पे इधर का ये रहा fillet welds है ना, F W D F A F U upon root three और ये one gamma M W partial safety factor, ठीक है। तो हम हम करते हैं क्वेश्चन, हमारे पास क्वेश्चन गिवन है, दो प्लेट्स दे रखी है हमको और बोला है कि उनको डबल वी बट जॉइंट्स है और सिंगल वी बट जॉइंट्स है वेल्डिंग करनी है हमको। तो हमारे पास दो प्लेट है एटीन एम एम की और सिक्स सिक्सटीन एम एम की, एक ज़्यादा रकम है। अब हमको बोला है कि स्ट्रेंथ ऑफ वेल्ड निकालो, स्ट्रेंथ ऑफ वेल्ड का हमारे पास फॉर्मूला है, हमको A F U upon root gamma M W है ना। और हमको बोला है कि अगर डबल वी बट जॉइंट से हम ज्वाइन करते हैं और दूसरा case single V butt joint से, तो हमको देखना अगर सिंगल डबल वी से करते हैं तो हमारा क्या केस बनेगा। मैंने बताया अगर डबल वी है तो मतलब ऊपर भी होगी और नीचे भी होगी, मतलब कुछ इस तरह से होगी ना, जैसे ऊपर भी होगी और नीचे भी होगी। तो ऊपर और नीचे में मतलब एल डब्ल्यू इफेक्टिव लेंथ, मतलब इफेक्टिव लेंथ कितनी होगी हमारी वेल्डिंग की। जैसे कि देखो ये प्लेट्स होगी, मान लो इसे साइड में से व्यू देख रहे हैं हम, तो प्लेट कुछ इस तरह होंगी ना, तो इसके पूरी लेंथ में वेल्डिंग करनी, मतलब अगर टॉप व्यू देखूँ मैं इसका तो कुछ इस तरह से मुझे दिखेगा, तो मुझे पूरी लेंथ में वेल्डिंग करनी, तो ये हमारी एल डब्ल्यू हो गई है ना। तो वही जो थिकनेस गिवन है हमको क्वेश्चन में गिवन है थिकनेस टू हंड्रेड एम एम की थिकनेस गिवन है, इन प्लेट्स की थिकनेस मतलब सॉरी प्लेट्स की विड्थ दे रखी है हमको टू हंड्रेड एम एम, मतलब इसकी विड्थ टू हंड्रेड है, इसकी थिकनेस एटीन है और इसकी विड्थ टू हंड्रेड और इसकी विड्थ थिकनेस सिक्सटीन है। तो विड्थ के बराबर ही हमारी इफेक्टिव लेंथ हुई, बट वेल्ड में हमारी विड्थ की इक्वली होती है हमारी इफेक्टिव लेंथ है ना टू हंड्रेड। और हमको चाहिए एरिया, तो एरिया क्या होता है L W multiply by T, यहाँ पे टी क्या है थ्रोट थिकनेस, तो एल डब्ल्यू हमारी इफेक्टिव लेंथ हो गई, मतलब ये टोटल लेंथ है और उसमें मल्टीप्लाई थिकनेस करो तो एरिया आ जाएगा, सेक्शनल एरिया। तो टी थिकनेस इस केस में क्या होता है कि थिकनेस ऑफ थिनर प्लेट के बराबर है। अगर डबल वी है तो आपको टी जो है थिकनेस ऑफ थिनर प्लेट के बराबर लेनी है थ्रोट थिकनेस, मतलब थिकनेस ऑफ थिनर प्लेट कौन सी है सिक्सटीन एम एम की, मतलब जो ये थ्रोट थिकनेस आएगी, ये थ्रोट थिकनेस वो आपकी होगी सिक्सटीन एम एम के बराबर। कितनी होगी सिक्सटीन एम एम। अगर आपको यहाँ भी समझ नहीं आ रहा तो पेज नंबर आप एटी खोलिए, पेज नंबर एटी पर आपको मिल जाएगा। ये रहा, ये आपकी हो गई थिकनेस, थ्रोट थिकनेस हो गई, जैसे ये देखो ये थ्रोट थिकनेस हो गई, इसमें भी है थ्रोट थिकनेस, ठीक है। और अगर आपको ये ये डायग्राम देखो तो ऐसे ही है, इफेक्टिव लेंथ हो गई, ये तो एंगल हो गया, एंगल सेक्शन है, इसका काम नहीं अपना। तो अब आप देखते हैं कि एरिया क्या होगा, एल डब्ल्यू टू हंड्रेड जो विथ हो गई और सिक्सटीन एम एम थिकनेस इस क्राइटेरिया के हिसाब से फिक्स है, तो थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड। तो design strength of weld क्या है हमारी A F U upon root three gamma M W, तो जो हो गई three thousand two hundred multiply four hundred ten, F E F U की वैल्यू हमेशा फोर हंड्रेड टेन लेते हैं हम, है ना, F E four one ten E two five zero लेते हैं ना ब्रैकेट में, तो वो एफ आई हो गया एफ यू, तो ए फोर वन टेन और गामा एम डब्ल्यू की वैल्यू पेज नंबर थर्टी पे गिवन है, फिक्स होती है root three one point two six hundred five point nine eight kilo newton हमारी वैल्यू है ना। पेज नंबर सेवेंटी नाइन में फॉर्मूला गिवन है। और सेकंड केस हमको बोला सिंगल वी बट जॉइंट है, तो इसमें थ्रोट थिकनेस कुछ कम होगी, इससे तो कम ही होगी ना, क्योंकि थ्रोट थिकनेस यहाँ पे तो टोटल थी, ये पूरी थ्रोट थिकनेस थी, और यहाँ पे अगर सिंगल है तो ये सिंगल में सिर्फ ऐसे ही हमको सिंगल साइड में करना है बेल्ट, तो सिंगल साइड में कम होगी तो क्या होगी five by eight times of thinner thickness of thinner plate throat thickness, तो फाइव बाई टाइम एट क्या थिकनेस ऑफ थिनर प्लेट क्या है सिक्सटीन, तो five by times eight of sixteen, तो क्या हुआ टेन एम एम की हमारी थ्रोट थिकनेस है, तो हमारा एरिया आ जाएगा। एरिया बताया मैंने L W multiply by T, हमेशा ये होगा एल डब्ल्यू, क्योंकि लेंथ मल्टीप्लाई बाय थिकनेस करते हैं तो हम एरिया आ जाता है, है ना। तो एल डब्ल्यू तो two hundred multiply by ten, तो two thousand M M square. और design strength of weld का फॉर्मूला हमको मालूम ही है, A F upon root three gamma M, page number seventy nine पे गिवन है। Two thousand multiply four hundred ten upon root three one point two five, तो आया three seventy eight point seven four kilo newton. तो ये था आज का क्वेश्चन ऑन butt weld. अगर आपको इसमें कुछ समझ नहीं आया तो आप कमेंट करके पूछिएगा, और चैनल अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को subscribe करना। और हाँ, आ, मैंने बताया आपको ये सब कोड बुक में गिवन है आपके, ये जो फॉर्मूला है ये सब कोड बुक में गिवन है पेज नंबर सेवेंटी नाइन पे, और है ना पेज नंबर एटी पे आप देख लेना जाके। और भी कोई समझ नहीं आया तो कमेंट करके पूछ लेना। और तब तक के लिए हम अगली वीडियो में नेक्स्ट numerical देखेंगे। Thank you.